जी हाँ, आप अपने स्क्रीन पे देख सकते हैं कि हम पावर लैंडर मॉड्यूल।
People are applauding.
आदाब दोस्तों, मैं हूं Ghalib Kamal और आप मुझे यूट्यूब पे देख रहे हैं। आज इंडिया के लिए एक बहुत ही बड़ी खुशी की बात है कि chandrayaan3 जो है वो चांद पे लैंड हो गया और आने वाले वक्त में वो चांद पे एक्सप्लोरेशन शुरू करेगा। स्पेशली चांद का साउथ पोल, जिसे बहुत ही चैलेंजिंग समझा जाता है, बहुत मुश्किल समझा जाता है, और वहाँ पे किसी भी दूसरी स्पेस एजेंसी ने आज तक कोई रोवर लैंड नहीं किया। इंडिया ने सक्सेसफुली, इसरो ने वहाँ पे अपना जो विक्रम नाम का रोवर है वो लैंड हो गया और वो वहाँ पे एक्सप्लोरेशन शुरू करेगा। ये साउथ पोल इसलिए इंपॉर्टेंट है कि यहाँ पे पानी की मौजूदगी का कुछ ऐसे क्रेटर्स हैं जो कि for billions of years darkness में ही हैं और वहाँ पे पानी के होने का बहुत ज़्यादा इम्कान है या चांस है, और उस पानी को यूज़ करके चांद को या मून को एक स्पेस बेस के तौर पे यूज़ किया जा सकता है, क्योंकि आने वाले टाइम में मून के ऊपर माइनिंग भी होनी है। मून के ऊपर ड्यूटेरियम और कुछ और ऐसी लिथियम के कुछ ऐसे आइसोटोप्स पाए जाते हैं जिन जो ज़मीन के ऊपर बहुत रेयर हैं और वाइटल टेक्नोलॉजीज फ्यूचर में डेवलप करने के लिए बड़े इंपॉर्टेंट हैं। तो चांद जो है वो एक मिनरल्स के हिसाब से एक बड़ी ही इंपॉर्टेंट जगह है। इंडिया ने क्यों चांद पे कमंड डाली या सितारों पे कमंड डाली आप कह सकते हैं, क्योंकि ये अब इंडिया का सितारों वाला सफ़र तो बड़े अरसे से शुरू हो चुका है, बट अब उसमें एक ऐसा माइलस्टोन आया है जिसके बाद इंडिया की कैपेबिलिटी पे कोई भी शक नहीं कर सकता। और आपको मैं ये बता दूं कि इस सेंचुरी के एंड तक स्पेस इंडस्ट्री या स्पेस इकोनॉमी शायद उतनी ही बड़ी हो सकती है जितनी कि हमारी ऑन अर्थ इकोनॉमी होगी, क्योंकि बहुत सी चीज़ें स्पेस से आएंगी, फैक्ट्री स्पेस में लगेंगी, दूसरे प्लैनेट्स तक पे बड़ी चीज़ें मैन्युफैक्चर हो सकती हैं। चांद तो आने वाले वक्त में बहुत सी ऐसी चीज़ें भी वहाँ पे मैन्युफैक्चर हो सकती हैं जो ज़मीन पे मैन्युफैक्चर नहीं होती। कम ग्रेविटी में बहुत से ऐसे काम हैं जो करना बड़े आसान होंगे, और चांद के ऊपर एक मुस्तकिल इंसानी आबादी या मून की कॉलोनाइजेशन जो है वो होने जा रही है। वो कब होगी ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है। ये डिस्टेंट फ्यूचर की बातें हैं या डिस्टेंट नहीं, नॉट टू नियर फ्यूचर की बातें हैं, मगर अभी इंडिया को इससे क्या फ़ायदा होगा ये याद रखें कि दिन ब दिन स्पेस लॉन्चेस और स्पेस में ले जाने वाले पेलोड्स बढ़ते जाएंगे, और आप ये याद रखिएगा कि वक्त के साथ साथ जो कंट्रीज इसमें एंटर होंगे इस वक्त वो बहुत फ़ायदा उठाने वाले हैं। दुनिया में बहुत से कंट्रीज़ हैं जिनके स्पेस प्रोग्राम्स हैं, जो स्पेस के अंदर चीज़ों को लॉन्च करते हैं, जो लेके जाते हैं, मगर अगला स्टेप अभी आना है। अभी आप अगर देखते हैं स्पेस एक्स और इलॉन मस्क, इलॉन मस्क क्या करता है, वो दुनिया में सबसे ज़्यादा कोशिश में है कि वो चीपली स्पेस लॉन्चेस कर सके, सके चीज़ों को स्पेस में ले जा सके और फिर स्पेस से वापस भी लाने का काम है। दूसरी बात है कि जियोसैट का जो नेटवर्क है, जो इस टाइम वो उसका जो स्टार लिंक का नेटवर्क है वो बनाने बनाने में लगा हुआ है। इंटरनेट की प्रोविजन, सैटेलाइट इंटरनेट, मुझे याद है कि जिस टाइम किसी वक्त मैं पहले ऑयल फील्ड में काम करता था, उस टाइम क्योंकि कई बार हमारे जो प्रोजेक्ट्स होते थे बहुत ही रिमोट एरियाज में होते थे जहाँ पे कोई सेल फोन का टावर होता था, वहाँ पे सैटेलाइट इंटरनेट यूज़ होता था। और एक कंपनी होती थी थुराया के नाम से, जिसके बारे में कहा जाता था कि शायद उसका एक मिनट जो है वो पता नहीं कोई दस डॉलर का एक मिनट होता था, इतनी महंगी थी। तो इसलिए किसी के पास भी इन रिमोट लोकेशंस में सिर्फ और सिर्फ बहुत इंपॉर्टेंट लोगों के पास वो उनका इंटरनेट और उनका फ़ोन अवेलेबल होता था, बाकी लोगों को के पास कुछ नहीं होता था। तो अब एक सिंपल बात है कि सैटेलाइट इंटरनेट जब आएगा तो सब कुछ इतना कॉमन हो जाएगा कि पूरी दुनिया में वो रिमोट लोकेशंस जिनके ऊपर आप कम्युनिकेशन का सोच भी नहीं सकते, जहां पे जाके कोई बीस बंदों के लिए कोई सेट कोई सेल फोन का टावर नहीं लगाएगा। अगर एक गांव में सौ लोग रहते हैं और वो गांव काफ़ी रिमोट है, वहां पे कोई नहीं लगाएगा, मगर वहां पे आप एक स्टारलिंक की डिश लगाएंगे और ये चीज़ शुरू हो जाएगी। तो इंडिया भी इस दौड़ में शामिल हो सकता है। कौन कौन कहाँ कहाँ पे सैटेलाइट्स लॉन्च करेगा, किस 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 पर्पज के लिए सैटेलाइट्स यूज होंगी कल को, ये आप और मैं अभी सोच भी नहीं सकते। डिफेंस के अंदर सैटेलाइट टेक्नोलॉजी का कितना काम है, स्पेस टेक्नोलॉजी का, ये बहुत कम लोग जानते हैं। मगर ये याद रखिएगा कि आने वाले वक्त में ये इतना बढ़ जाएगा कि शायद वो कंट्री जिसकी जिसके पाँव स्पेस में नहीं होंगे, जिसके पास को अपना स्पेस का प्रोग्राम नहीं होगा, वो उतना ही हैंडीकैप्ड होगा जिस तरह किसी मुल्क के पास दरिया नहीं होते, जिस तरह किसी मुल्क के पास कोई वाइटल टेक्नोलॉजी या एग्रीकल्चर का कोई सिस्टम नहीं होता। क्योंकि स्पेस की जो दौड़ है वो एब्सोल्युटली वाइटल होगी इंसान के फ्यूचर के लिए, और जो कंट्रीज इसमें पीछे रह जाएंगे वो बहुत ही पीछे रह जाएंगे, और आने वाले वक्त में इसकी बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंस होगी। और क्यों मैं आपको ये कह सकता हूं कि जो कंट्रीज पीछे रह जाएंगे वो हो सकता है बहुत ही पीछे रह जाएंगे, या फिर वो प्रॉपरली सर्वाइव नहीं कर सकेंगे या उनको दूसरों पर डिपेंड करना पड़ेगा। इसकी एक बहुत आसान सी मिसाल सेमीकंडक्टर रेवोल्यूशन है। सेवेंटीज में अमेरिका, चाइना, रशिया, इंडिया और बहुत से और कंट्रीज जो थे वो सेमीकंडक्टर्स में तकरीबन एक ही लेवल पे थे। मगर तकरीबन पिछले पचास साल के दौरान क्या हुआ कि अमेरिका इतना आगे निकल गया और बाकियों ने उसको इतना इंपॉर्टेंट नहीं समझा।
और अमेरिका इतना आगे निकल गया या वेस्ट इतना आगे निकल गया कि आज रशिया चाइना कहीं भी नहीं है। आज तक रशिया और चाइना अपने चाइना तो फिर अब कुछ इस चीज़ में आ गया टेक्नोलॉजिकल एस्पियोनाज की वजह से, मगर वो भी बहुत ज़्यादा लिमिटेड है अभी भी उस चीज़ में। मगर रशिया के पास अपना कोई भी कंप्यूटेशन का आर्किटेक्चर वो डेवलप नहीं कर सके, कोई माइक्रो प्रोसेसर वो अच्छा डेवलप नहीं कर सके। इंडिया ने भी सेमीकंडक्टर्स में कोशिश की थी, मगर जाहिर बात है कि जब आप दूसरों पर रिलाई कर सकते हैं तो फिर पीछे रह जाते हैं। मगर इस बार इंडिया ये काम करने वाला नहीं है। इंडिया स्पेस एज में उसी तरह एंटर होगा जिस तरह दुनिया की बाकी बड़ी पावर्स हो रही हैं। और ये एक बात साबित करता है कि इंडिया ग्लोबल जो है वो पावर है और एक ग्लोबल प्लेयर है। और स्पेस जो है वो आने वाले अगली दो तीन सेंचुरीज, दो दो तीन डेकेड्स के अंदर ये मल्टी ट्रिलियन डॉलर इंडस्ट्री होगी, शायद tens of trillions of dollars की होगी। और अगर इंडिया इस इंडस्ट्री का कोई टेन परसेंट टेन परसेंट तो बहुत ही कम मैं कह रहा हूँ, इंडिया की कैपेबिलिटी इससे ज़्यादा होगी, क्योंकि इंडिया ने अभी जो चंद्रयान लॉन्च किया है एक हज़ार करोड़, ये कुछ भी नहीं है। अमेरिका और यूरोपियन स्पेस एजेंसी बहुत महंगे लॉन्चेस करती हैं। चाइना से बहुत से कंट्रीज हैं जो अपनी टेक्नोलॉजी का लॉन्च कराना भी नहीं चाहते क्योंकि चाइना पर ट्रस्ट नहीं करते। तो इंडिया एक बड़ा ज़बरदस्त अल्टरनेटिव के तौर पे सामने आएगा। इंडिया ने पहले ही आज से तकरीबन दस साल पहले एक रॉकेट से साठ सैटेलाइट्स, माइक्रो सैटेलाइट्स लॉन्च की थी, जिसकी वजह से आने वाले वक्त में आप ये देखेंगे कि इंडिया की तरफ फिर स्पेस की इन्वेस्टमेंट भी आएगी, प्राइवेट एंटरप्राइजेस भी हो सकता है आपको इसरो के अलावा भी इंडिया में खुलते हुए दिखाई दें, और फिर एक पूरा बूम आएगा। तो स्पेस एज वो जगह है जिसके बारे में मैं तो हमेशा से बहुत एक्साइटेड रहता हूँ कि कब इंसान स्पेस में को अपने पाँव जमाएगा, कब कुछ करेगा, कब इस ज़मीन से आज़ाद होगा इंसान। और स्टीफन हॉकिंग ने कहा था humans should be a two planetary species, के दो प्लैनेट्स के ऊपर होना चाहिए। और कॉलोनाइजेशन ऑफ मून और कॉलोनाइजेशन ऑफ मार्स हो सकती है by the end of this century. Elon Musk तो कहता है वो ट्वेंटी फिफ्टी से पहले, बल्कि ट्वेंटी थर्टी में ही कर चुका होगा। मगर ये याद रखिए कि अगर इंडिया ने आज चांद पे कदम रख ली हैं तो हम अगले बीस साल में, या हो सकता है इससे कम में भी, ये भी देख सकते हैं कि शायद कोई मैंड मून मिशन भी इंडिया की तरफ से जा रहा हो। और फिर क्या पता मार्स कितना दूर है इंडिया के लिए, ज़्यादा दूर तो नहीं है। मगर ये बात याद रखें कि जिसने इस पाँव इस वक्त पाँव जमा लिए हैं वो बहुत कुछ कर सकता है। मार्स के ऊपर भी एक पूरी इंडस्ट्री बन सकती है। स्पेस माइनिंग एक बहुत बड़ा काम होगा। फ्यूचर में ऐसा होगा कि रिसोर्सेज को स्पेस में माइन करना ज़्यादा सेफ और ज़्यादा फीजिबल दिखाई देगा। एक वक्त ऐसा भी आ जाएगा कि इंसान जो है वो अपनी ज़मीन की इन्वायरमेंट को प्रोटेक्ट करना चाहेगा और बहुत से और रीजन की वजह से स्पेस में माइनिंग होगी। स्पेस में बहुत सारे एस्टेरॉइड्स और मीटरॉइड्स फिर रहे हैं जो कि पूरे पूरे प्रेशस मेटल्स के बने हुए हैं, टाइटेनियम, लिथियम, और मतलब आप कोई एलिमेंट आप देख लें।
जो कि ज़मीन पे बहुत रेयर हैं, उनके पूरे पूरे मीटराइट्स घूम रहे हैं एस्टेरॉयड बेल्ट के अंदर, और उनको माइन करके वहाँ से आराम से आप निकाल सकते हैं। हमें बहुत सारे रेयर अर्थ मटेरियल्स चाहिए होते हैं जो कि ज़मीन पे बहुत कम हैं, जो कि स्पेस में पूरे पूरे वो घूम रहे हैं, और उनको आप लेके उनको यूज़ करके आप टेक्नोलॉजीज डेवलप कर सकते हैं। सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री में बहुत सारे ऐसे मेटल्स हैं जिनकी बहुत ज़्यादा कीमत है, वो ज़मीन पे निकलते बहुत कम है, तो उनको आप स्पेस से माइन करके ला सकते हैं। और और सेमीकंडक्टर्स हैं वो बड़े महंगे होते हैं इस वजह से। तो फिर ये याद रखें कि एक वक्त आएगा कि इकोनॉमी इन चीज़ों की बैलेंस आउट होती जाएगी। स्पेस के स्पेस फ्यूचर है, ये याद रखें। और स्पेस के बगैर इंसान का सर्वाइवल भी in the long run possible नहीं है, क्योंकि ज़मीन एक बड़ी ही फीबल सी जगह, कल को ग्लोबल वार्मिंग की वजह से या किसी मीटरॉइड या एस्टेरॉइड इम्पैक्ट की वजह से या न्यूक्लियर वॉर की वजह से ज़मीन पे हालात अगर इंसान ख़राब कर ले, स्पेस में रहना बहुत ज़रूरी होगा। स्पेस में बहुत से वो बहुत से उसके अपने चैलेंजेस हैं, मगर बहुत से चैलेंजेस हैं जो जिनको वो सॉल्व भी करेगा। तो इंडिया का ये एक बहुत ही मॉन्यूमेंटल स्टेप है, ये बहुत बड़ी अचीवमेंट है, और मैं अपने तमाम हिंदुस्तानी भाइयों को बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेशंस और मुबारकबाद देता हूँ कि this is a thing that you guys should be proud of. और ये वो काम है जो कि इंसानियत को इन द लॉन्ग रन फ़ायदा दें, क्योंकि जो शख्स भी इस तरफ, जो कंट्री भी इस तरफ कंट्रीब्यूट करेगा इन द लॉन्ग रन, वो ओवरऑल ह्यूमन डेवलपमेंट में, वो ओवरऑल ह्यूमन प्रोग्रेस में अपना पार्ट प्ले करेगा। तो ये वो चीज़ें हैं जो कि future holds for India. Space mining हो सकती है, मार्स के ऊपर, मून के ऊपर कॉलोनीज हो सकती हैं, स्पेस के अंदर इंडस्ट्री हो सकती है, स्पेस के अंदर और बहुत सी रिसर्च की जा सकती है, इवेंचुअली ह्यूमन बींग्स को प्रोग्रेस कराया जा सकता है, जिसमें इंडिया का एक बड़ा क्रिटिकल रोल होगा एंड इंडियंस जो हैं वो बहुत आगे जाएंगे इस स्पेस प्रोग्राम के थ्रू। तो चलें जी, अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। जाने से पहले इसे लाइक करें, इसे शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन दबाएं, ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लें। आप इस चैनल को Patreon पर भी सपोर्ट कर सकते हैं। Patreon का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन और एंड स्क्रीन में। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा।
लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलें। इसके साथ साथ आप मेरे चैनल को Patreon पर सपोर्ट कर सकते हैं। Patreon का लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में है।